Problem number 1.32 पढ़ते हैं इसको। A cannon and a target are 5.10 kilometer apart and located at the same level. How soon will the shell launched with the initial velocity 240 meter per second reach the target in the absence of air drag? तो that means हमें दे रखा है आ, ये इनिशियल वेलोसिटी, इससे शेल फायर की जाती है, तो ये u equal to 240 metre per second दे रखा है, और ये शेल का रेंज r जो कि 5.10 किलोमीटर है ये दे रखा है। हमसे पूछा जा रहा है टाइम कि कितनी देर में ये यहाँ पर ये projectile path में चलते हुए शेल यहाँ पर पहुँच जाएगी। तो वास्तव में आ, हमें range r and initial velocity u are given and the time of flight is asked. अब रेंज हम देखें तो range r is equal to जो होता है projectile motion में u square sine two alpha upon g. तो इसमें r दिया हुआ है, u दिया हुआ है, g मालूम है हमें, अल्फा मालूम नहीं है। तो ये चीज़ हमें दे रखी है r, तो इस चीज़ को यूज करके हम अल्फा की वैल्यू निकाल सकते हैं। और जो टाइम ऑफ फ्लाइट होता है t, this is two u sine alpha upon g. तो इफेक्टिवली हम लोगों को करना क्या है, इस आर वाले से अल्फा की वैल्यू निकाल लेनी है, रादर साइन अल्फा निकाल लेना है, और इस टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट में जो साइन अल्फा आ रहा है वहाँ सब्स्टिट्यूट कर देना है। तो that means effectively effectively we have to find the value of sin alpha. That means sin 2 alpha दिया हुआ है हमें यहाँ पर, sin 2 alpha this is equal to rg upon u square, और sin alpha की वैल्यू बतानी है। तो अब ये हमारे लिए एक projectile motion का प्रॉब्लम ना रह के ये एक ट्रिग्नोमेट्री का प्रॉब्लम हो चुका है। तो sin 2 अल्फा मालूम है हमें, तो अब इसकी मदद से हम कहें कि cos 2 alpha This is under root 1 minus sine square 2 alpha. तो this is equal to under root 1 minus R G upon U square whole square. और cos 2 alpha को अब हम लोग लिख लें 1 minus 2 sine square alpha. तो this is equal to under root 1 minus R G upon U square whole square. तो यहाँ से हमें मिल जाएगा sine alpha this is equal to, uh, under root 1 minus, uh, under root 1 minus R G upon U square whole square upon 2। ये मिल गया साइन अल्फा। अब इस साइन अल्फा की वैल्यू यहाँ से उठा के हम ये जो टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट वाला ये एक्सप्रेशन है इसमें सब्स्टिट्यूट कर दें तो हमें आंसर मिल जाएगा। ये ओवरऑल ये प्रॉब्लम था 1.32।